आजकल नसों का बंद होना एक आम समस्या है। इससे बहुत सारी बीमारियाँ हो जाती हैं अगर आपकी नसें ब्लॉक हो जाएं। वैरिकोस वेन्स, जब नसें ब्लॉक होती हैं तो मोटी मोटी नज़र आने लगती हैं, नीली नीली नज़र आने लगती हैं, जो कि देखने में बिल्कुल नहीं अच्छी लगती। और साथ ही नसों के बंद होने से आपको बहुत बड़ी बड़ी प्रॉब्लम भी हो सकती हैं। कई बार तो हार्ट अटैक जैसी प्रॉब्लम भी हो जाती है।
इस बीमारी का मुख्य कारण है कि लोग अपने फिज़िकल एक्टिविटी पर ध्यान नहीं देते हैं, ना कोई एक्सरसाइज करते हैं, साथ ही ऐसा खाना खाते हैं जो उनकी नसों में फैट जमा कर देता है, जिसकी वजह से नसें ब्लॉक हो जाती हैं।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा geetakinnu recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो नसों का बंद होना बहुत ही बड़ी बात है। जब आपकी नसें बंद होती हैं तो बहुत सारी समस्याएं आ जाती है, बहुत बड़ी बड़ी बीमारियां आपको होने लगती हैं। तो उनसे बचने के लिए यहाँ पे सबसे पहले हमें लेना है मेथी दाना। जो मेथी दाना होता है वो आपके जोड़ों को दर्द, नसों का दर्द, बहुत सारी समस्याओं से आपको निजात दिलाता है। जब भी कोई चीज़ जम जाती है उसे पिघलाने के लिए हमें उसे गर्म करना होता है। जो मेथी दाना होता है वो गर्म होता है, तभी ये आपके जमे हुए खून को पिघलाकर उसे बहने में मदद करता है, उसे फ्लो करने में मदद करता है। तो आपको मेथी दाना कैसे इस्तेमाल करना है, एक गिलास पानी लेना है रात के समय और एक चम्मच मेथी दाना इसके अंदर डाल देना है और इसे ढककर छोड़ देना है पूरी रात। जब आप इसे पूरी रात के लिए छोड़ेंगे और सुबह देखेंगे तो मेथी दाना बहुत अच्छे से फूल चुका होगा और इसका जो कलर है वो भी पीला हो जाएगा। तो मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो पानी का कलर है वो पीला हो गया है और मेथी दाना भी बहुत अच्छे से फूल गया है। ये देखिए इस तरह से। इस तरीके को आप अपने जोड़ों के दर्द, घुटनों के दर्द या किसी भी प्रकार के दर्द की समस्या है उसके लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ छोटा सा अदरक का टुकड़ा, आधा इंच। बहुत ज़्यादा नहीं लेंगे क्योंकि गर्मी है, हो सकता है कि गर्मी की वजह से आपको ये गर्मी कर जाए और नुकसान भी कर जाए। तो इस रेमेडी को लेना है पर मेरे बताए गए तरीके से लेना है, उसी क्वांटिटी में लेना है। अगर आपने कम ज़्यादा किया तो आपको दिक्कत हो सकती है क्योंकि गर्मियाँ बहुत ज़्यादा है। आप ये सोचें कि लाओ ज़्यादा पी ले तो जल्दी ठीक हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो बिल्कुल छोटा सा मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है। आप इसकी जगह सौंठ पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सौंठ पाउडर नहीं है तो इस तरह से अदरक ले लीजिए, इसे अच्छे से धो लीजिए और इस तरह से मोटा मोटा कूट लीजिए।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसे मोटा मोटा कूट लिया है। और अदरक जो होती है वो आपके जोड़ों के दर्द को कम करने में भी बहुत ज़्यादा मदद करती है। आइए रेमेडी तैयार करते हैं। उसके लिए एक मैंने पैन रख लिया है गैस पे और जो एक गिलास पानी था मेथी दाना वाला वो हमने इसमें डाल दिया है। गैस को ऑन कर देंगे, मीडियम फ्लेम पे कर देंगे और इसके अंदर हम अब बाकी की चीज़ें डालेंगे। तो यहाँ पे मुझे थोड़ा सा पानी इसके अंदर और डालना है, क्योंकि जब हम इसे पकाएंगे तो पानी जो है वो सूख जाएगा और कम हो जाएगा। तो थोड़ा सा आधा गिलास पानी मैंने इसमें और डाल दिया है, गैस को ऑन कर दिया है। इसे हाई फ्लेम पे मैं छोड़ देती हूँ उबलने के लिए। साथ ही एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा, बड़ा नहीं, बिल्कुल छोटा सा जैसे मैंने लिया है। अगर ज़्यादा बड़ा लेंगे ना तो वो गर्म होता है, गर्म आपको नुकसान कर सकता है। छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा लेंगे और इस तरह से डाल देंगे। दालचीनी का पाउडर भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, सिर्फ वन फोर्थ टी स्पून दालचीनी का पाउडर आपको इस्तेमाल करना है। जो अदरक कूट के रखी थी वो भी मैंने डाल दी है। अब इस पानी को इतना उबालना है कि ये अपना जो क्वांटिटी है ना उसका भी आधा हो जाए, आधा क्या एक तिहाई हो जाए। यहाँ पे देखिए पूरा अच्छे से पक गया है, जितनी भी सारी चीज़ों के फ्लेवर थे वो पानी के अंदर आ गए हैं। ये एक तरह की चाय तैयार हो गई है हमारी। इसको आपको कैसे लेना है, जो तरीका मैं बताऊंगी उसी तरीके से लेना है, अपनी मर्जी की तो फिर ये आपको नुकसान भी कर सकता है। इस तरह से छान लीजिए और ये एक कप हमारी चाय तैयार हो गई। हमने पानी कितना ज़्यादा लिया था, चाय कितनी तैयार हुई है, सिर्फ एक कप। तो इस चाय को आपको कैसे लेना है, इस चाय को आप सुबह सुबह खाली पेट ले सकते हैं, नाश्ता करने से पहले, यानी कि आधा घंटा इससे पहले आपने कुछ ना खाया हो, आधा घंटा बाद ना खाया हो। जब सो के उठते हैं, फ्रेश हो आइए, उसके बाद आप इसे ले सकते हैं और इसके आधे घंटे बाद आपको नाश्ता करना है। अब बहुत सारे लोगों की शिकायत होती है कि हमें खाली पेट नहीं सूट करता है, नहीं हमसे हज़म होता है, दिक्कत होती है। तो आप इसे खाना खाने के आधे घंटे बाद ले सकते हैं, ध्यान रखिएगा, और इसके आधे घंटे बाद तक आपको कुछ नहीं लेना है। अब आते हैं दूसरी रेमेडी पर। इसके लिए हमें लेना है एक गिलास गुनगुना पानी, न ज़्यादा गर्म न ज़्यादा ठंडा, गुनगुना पानी आपको लेना है इस रेमेडी के लिए। जैसे मैंने कहा, कोई भी चीज़ जब जम जाती है उसे पिघलाने के लिए हम उसे गैस पे गरम करते हैं। जब गरम चीज़ लेंगे ना तो आपका जो जमा हुआ खून है वो पिघल के बहने लगेगा। अब इसमें मैंने एक चौथाई चम्मच हल्दी डाली है।
यहाँ पे मैंने घर वाली हल्दी का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो गैस पे एक पैन में पानी डाल दीजिए एक गिलास, और जो कच्ची वाली हल्दी आती है ना वो थोड़ी सी कूट के डाल दीजिए, ऐसे भी बना सकते हैं। और उस पानी को अच्छे से पका लीजिए, उसके बाद उसे थोड़ा सा ठंडा कर लीजिए, गुनगुना कर लीजिए और फिर आप इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये इसमें क्या दिक्कत आती है, जैसे मैंने डाला, इसमें गुनगुना पानी था, हल्दी का पाउडर डाला तो ये थोड़ा अच्छे से घुलता नहीं है। अगर आप इसे पका लेंगे ना तो ज़्यादा अच्छा अच्छे से घुल जाता है। वैसे आप ऐसे भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे ये एक गिलास मैंने हल्दी वाला पानी मिला लिया। इसे मैं कितना भी खोल रही हूँ ना, देखिए हल्दी ऊपर आ रही है, तो हल्का सा इसे गैस पे पका लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे अब आपको क्या करना है, एक गिलास ये हल्दी वाला पानी बना लीजिए और एक अगर बड़े साइज़ की लहसुन की कली है तो एक ले लीजिएगा, अगर छोटी छोटी है तो दो तीन ले लीजिएगा। बहुत ज़्यादा नहीं लेनी है क्योंकि गर्मी का टाइम है, ज़्यादा लेंगे तो नुकसान करेगा, काफ़ी गर्म होती है। तो इसको आप ना चबा के खा लीजिए और ये हल्दी वाला पानी पी लीजिए। कब लेना है? सुबह खाली पेट लेना है। अगर आपको सुबह खाली पेट नहीं सूट करता है तो जैसे मैंने पहले बताया था आपको, खाना खाने के आधे घंटे बाद ले लीजिएगा और फिर इसके आधे घंटे बाद आपको कुछ नहीं खाना है, यानी कि उस टाइम भी आप खाली पेट होते हैं, आधे घंटा पहले कुछ नहीं खाया हो और आधे घंटे बाद कुछ नहीं खाना। तो लहसुन को आपको छोटे छोटे पीसेस में कर सकते हैं या फिर ऐसे दांत से चबा के खा सकते हैं। जो लहसुन होता है गर्म होता है, आपकी नसों को ये खोलने में मदद करता है, साथ ही गैस एसिडिटी की प्रॉब्लम को भी दूर करता है अगर आप इसे बासी मुँह खाते हैं। तो इस तरह से ये दोनों रेमेडी आप ट्राई कर सकते हैं। एक साथ दोनों नहीं करनी है, एक बार में एक ही करनी है। आज का वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा।